Namskar Dosto, welcome to success drift. आपने बहुत से लोगों को ये कहते हुए सुना होगा कि अरे बड़े काम तो वही लोग करते हैं जो चांदी के चम्मच के साथ पैदा हुए हों, बाकी मिडिल क्लास की किस्मत में तो पिसना ही लिखा है। ये सुनने के बाद ऐसा लगता है कि मानो जैसे कि मिडिल क्लास वालों को भगवान ने हाथ पैर दिए ही ना हो और जो लोग भी बड़े बने हैं या जो बड़ा काम कर रहे हैं वो पैदा ही बड़े हुए थे। हर आदमी सफलता की ऊंचाइयों को छूना चाहता है, पर कुछ ही लोग होते हैं जो मेहनत करके इसे पाते हैं। इस दुनिया में जो भी आया है उसे अपने हक और सफलता तक पहुंचने के बीच का संघर्ष खुद ही करना पड़ता है। और ऐसी कुछ कहानी है Dilip Shanghvi की। Dilip Shanghvi एक ऐसे शख्स हैं जिन्होंने उधार के मात्र दस हज़ार रुपये से अपनी बिजनेस की शुरुआत की और अपने बुलंद हौसलों और बड़ी सोच से खड़ी कर दी इंडिया की नंबर वन और दुनिया की चौथे नंबर की जेनरिक दवाई बनाने वाली सबसे बड़ी कंपनी Sun Pharma. इन्होंने अपने जीवन में एक मंत्र का हमेशा पालन किया है कि कभी भी आग लगने पर कुआं खोदने की शुरुआत नहीं करनी चाहिए। भविष्य अनिश्चित है और इसलिए तूफान कभी भी आ सकता है और इसे निपटने के लिए इंसान को हमेशा तैयार रहना चाहिए। 2015 में एक ऐसा भी समय था जब इन्होंने भारत के सबसे अमीर व्यक्ति मुकेश अंबानी को अमीरी के मामले में पीछे छोड़ दिया था और भारत के सबसे अमीर आदमी बन गए थे। और आज भी ये भारत के सबसे अमीर लोगों के बीच टॉप टेन में आते हैं और इनकी टोटल नेटवर्थ है 12.6 बिलियन डॉलर। तो चलिए जानते हैं कैसे मिली इनको इतनी बड़ी कामयाबी, आखिर क्या है इनकी Success Story. Dilip Shanghvi का जन्म गुजरात के एक छोटे शहर अमरेली में हुआ था। स्कूली पढ़ाई के बाद सांघवी ने कोलकाता यूनिवर्सिटी से कॉमर्स में अपना ग्रेजुएशन पूरा किया। इनके पिता कोलकाता में ही दवाइयों का व्यापार करते थे। वो कोलकाता में जेनरिक दवाइयों की सप्लाई करते थे। कॉलेज पूरा करने के बाद दिलीप भी दवाइयों के काम में ही लग गए और दवाइयों का डिस्ट्रीब्यूशन शुरू कर दिया। कुछ सालों तक काम करने के बाद दिलीप के दिमाग में आया कि जब मैं दूसरों की दवाइयों को घूम घूम कर बेच सकता हूँ तो मैं अपनी दवाइयाँ खुद बनाकर क्यों ना बेचूँ। फिर साल उन्नीस सौ बिरासी में गुजरात के वापी में दस हज़ार रुपये लेकर दिलीप ने अपने एक दोस्त के साथ Sun Pharma की शुरुआत की। शुरू में कंपनी बहुत ज़्यादा दवाइयों की वैरायटी बनाने पर ध्यान न देते हुए अच्छी क्वालिटी की दवाई पर ध्यान दिया। कंपनी का मार्केट अच्छा चला और पहले साल ही इनकी कंपनी की सेल लगभग दस लाख रुपए की हुई। इसके बाद इन्होंने कुछ और भी पैसे उधार लिए और पांच एम्प्लॉय के साथ इन्होंने अपनी पहली मैन्युफैक्चरिंग यूनिट लगाई। उनकी सप्लाई शुरुआत में कुछ शहरों तक ही सीमित थी, लेकिन Dilip Shanghvi और उनकी टीम दिन रात मेहनत कर रही थी और केवल चार साल के भीतर उनके प्रोडक्ट पूरे देश में बिकने लगे। यह वो दौर था जब इंडियन फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री में ज़्यादातर पेटेंट और अधिक मार्जिन वाले मेडिसिन पर मल्टीनेशनल या फिर सिप्ला और रैनबैक्सी जैसी कंपनियों का मोनोपोली था। उस समय Dilip Shanghvi लो कंपटीशन और बिना पेटेंट वाली जेनरिक दवाइयों पर अपना पोर्टफोलियो धीरे धीरे बढ़ाए जा रहे थे। ये ऐसे प्रोडक्ट बना रहे थे जो कि इनके कॉम्पिटिटर के प्रायोरिटी में नहीं था। तो इन्होंने brand, pricing strategy, sales and distribution network पर ध्यान दिया, जिसकी वजह से इनकी कंपनी कुछ ही सालों में कई गुना बड़ी हो गई। साल उन्नीस सौ नवासी में Dilip Shanghvi ने पड़ोसी देशों में दवाई का निर्यात करना शुरू कर दिया, जो इनकी तरक्की में एक मील का पत्थर साबित हुआ। उन्नीस सौ इक्यानवे में इन्होंने अपनी कंपनी के लिए एक रिसर्च सेंटर की स्थापना की और उन्नीस सौ चौरानवे में इन्होंने अपनी कंपनी का I P O निकाला। अपने शुरुआती दिनों में वो समझ गए थे कि बिजनेस एक जुआ की तरह हो सकता है और इसमें रिस्क भी है।
लेकिन इनका मानना था कि रिस्क इतना कैलकुलेटेड होना चाहिए कि जिससे कि कंपनी को कोई नुकसान ना हो। Dilip Shanghvi की सफलता में घाटे में चलती हुई कंपनियों का एक्विजिशन का एक बहुत बड़ा रोल रहा। साल उन्नीस सौ छियानवे से लेकर आज तक कई देसी और विदेशी कंपनियों को इन्होंने एक्वायर किया है, जिनमें अधिकतर कंपनियां घाटे में चल रही थीं। इन्होंने उन कंपनियों का रिन्यूअल करके घाटे को प्रॉफिट में बदला और आज इनकी इनकम का बहुत बड़ा हिस्सा इन्हीं कंपनियों से आता है। यह Dilip Shanghvi की लीडरशिप का ही कमाल है कि लगभग उनचालीस साल पहले शुरू हुई कंपनी Sun Pharma देश की सबसे बड़ी फार्मा कंपनी बन गई है। पिछले कुछ सालों में इन्होंने कुछ ऐसी कंपनियों को एक्वायर किया है जिसके एक्वाइजेशन से इन्हें फार्मा सेक्टर के टॉप पर पहुंचा दिया है, जिसमें मुख्य तौर पर है उन्नीस सौ संतानवे में अमेरिकी कंपनी कार्को फार्मा और दो हज़ार सात में टैरो फार्मा और दो हज़ार चौदह में रैनबैक्सी के एक्वाइजेशन ने इन्हें इंडिया का फार्मा किंग बना दिया। और आज इनका सेल्स नेटवर्क लगभग सौ से भी ज़्यादा देशों में फैला हुआ है। इनकी कंपनी आज जेनरिक दवाई बनाने वाली भारत की नंबर वन कंपनी और विश्व की चौथी सबसे बड़ी कंपनी बन गई है। और साल दो हज़ार सोलह में भारत सरकार द्वारा इन्हें पद्मश्री से नवाजा गया। तो देखा दोस्तों, कैसे एक मध्यम वर्गीय परिवार के व्यक्ति ने केवल दस हज़ार रुपये से डेढ़ लाख करोड़ रुपए से भी ऊपर का साम्राज्य बना दिया, जिसके पास ना तो मुकेश अंबानी की तरह उनके पिता की कोई संपत्ति थी और ना ही खुद के पास था कोई खास पूंजी। बस था तो क्या, बस एक लक्ष्य और एक दृढ़ संकल्प। तो आज के इस वीडियो में इतना ही। लाइक करें अगर वीडियो काम की लगी हो तो, और कमेंट करके बताइए कि मैं और कौन से मेंटर और बिजनेस के बारे में वीडियो बनाऊं, और शेयर करें इस वीडियो को उन लोगों के साथ जिन्हें बिजनेस में इंटरेस्ट हो या जो कुछ बड़ा करना चाहते हो लाइफ में। और सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल को हर संडे ऐसे ही वीडियो देखने के लिए, और बेल आइकन पे ज़रूर क्लिक करें वरना आपको नोटिफिकेशन नहीं मिलेगा और आप वीडियो मिस कर दोगे। और अगर आप ये वीडियो फेसबुक या इंस्टाग्राम पे देख रहे हैं तो हमारे पेज Success Drift को फॉलो और लाइक करना मत भूलिएगा। और फाइनली थैंक्स फॉर वॉचिंग।